दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप प्रूफ देख लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं हमने money view app के माध्यम से loan लिया है और यह loan हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। तो अभी के टाइम में loan लेना बिल्कुल आसान हो चुका है। आप लोग घर बैठे आधार कार्ड और पैन कार्ड के द्वारा आसानी से loan ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको हम money view app के माध्यम से loan अप्लाई करने के लिए डिटेल में बताने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि money view app RBI approved NBFC company है, तो आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर loan अप्लाई करने पर सबसे अच्छी बात है कि आपको कोई भी इनकम प्रूफ यानी कि बैंक स्टेटमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यूट्यूब पर आपको काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन हर एक वीडियो में loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ नहीं दिखाया गया है। लेकिन हम जितनी वीडियो बनाते हैं उसमें आपको हम loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। तो आप लोग किस तरह से money view app के माध्यम से loan के लिए अप्लाई करेंगे, चलिए आपको हम money view app से loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके money view app को इंस्टॉल कर लेंगे। चलिए हम इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेते हैं। अब यह इंस्टॉल हो चुका है, ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आप लोग money view app के माध्यम से 10 लाख रुपए तक loan ले सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर 3 महीने से लेकर 60 महीने की ईएमआई पर loan ले सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर फ्री में क्रेडिट रिपोर्ट भी मिलेगा। चलिए इसके बाद आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको परमिशन लेना होगा, तो आपको यहाँ पर लोकेशन का परमिशन, एसएमएस का परमिशन, ऐप का परमिशन और डिवाइस का परमिशन देना होगा। चलिए इसके बाद आप I agree पर क्लिक कर लेंगे, अलाउ पर क्लिक कर लेंगे, यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर लेंगे, अलाउ पर क्लिक कर लेंगे, अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी ईमेल आईडी से आप अपने मोबाइल में लॉगिन होंगे यहाँ पर वह ईमेल आईडी शो करता है, तो आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप दूसरा कोई ईमेल आईडी इसमें लिंक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ऐड अकाउंट पर क्लिक करके दूसरा ईमेल आईडी भी money view app में लिंक कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे, इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट सेलेक्ट करने के लिए आ गया, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे आप क्या चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए personal loan, vehicle insurance, credit card, FD, home loan, health insurance, buy gold, business loan, loan against property दिया हुआ है, तो आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हमें यहाँ पर loan चाहिए तो हम यहाँ पर पर्सनल लोन सेलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पर और भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए loan अप्लाई करने के लिए आ गया है और यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आप लोग 5 लाख रुपए तक money view app के माध्यम से loan ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए और भी ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पर money view app को रेफर करके भी पैसे कमा सकते हैं। साथ ही आप लोग यहाँ पर 10 मिनट के अंदर 10 लाख रुपए तक loan ले सकते हैं। तो आप यहाँ पर अप्लाई now पर क्लिक करके loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर लिखा है पर्सनल लोन, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर है first name as per PAN card, तो जो भी आपके पैन कार्ड पर नाम लिखा हुआ है आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम, तो आप यहाँ पर अपना लास्ट नेम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है एजुकेशन, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे आपने कितनी तक पढ़ाई की है। इसके बाद यहाँ पर है प्रीफर्ड लोन अमाउंट, तो आपको कितना लोन चाहिए आप यहाँ पर वह लोन अमाउंट फिलअप कर लेंगे। जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर जितना भी अमाउंट फिलअप करेंगे उतना आपको लोन दिया जाए। जैसे कि हम यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं मान लीजिए दस हज़ार। इसके बाद यहाँ पर है योर एम्प्लॉयमेंट टाइप, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप यहाँ पर सैलरी को सेलेक्ट कर लेंगे, लेकिन यदि आपका खुद का जॉब है, खुद का बिजनेस है, तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मंथली इनकम, तो आप महीने में कितना रुपए कमाते हैं आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद गेट ऑफर पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर सबमिट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमें लोन ऑफर शो कर दिया है और यहाँ पर देखिए हमें तीन लाख पचास हजार रुपए का लोन ऑफर किया गया है, यानी कि हम यहाँ पर तीन लाख पचास हजार रुपए तक लोन ले सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर ज्यादा लोन ऑफर शो करे या फिर इससे कम लोन ऑफर शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। आप यहाँ से लोन अमाउंट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। आपको जितना भी लोन चाहिए आप यहाँ से अपनी मर्जी से लोन अमाउंट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ पर मिनिमम दस हजार रुपए तक लोन ले सकते हैं। यदि हम यहाँ पर तीन लाख पचास हजार रुपए लोन लेते हैं तो यहाँ पर देखिए छत्तीस महीने के लिए लोन चौदह हजार चार सौ सतहत्तर रुपए पर मंथ ई एम आई पर हमें लोन दिया जाएगा। साथ ही यहाँ पर हमें प्रोसेसिंग फी सोलह हजार तीन सौ चौदह रुपए देना होगा। यदि हम यहाँ पर तीस महीने के ई एम आई पर यह लोन लेते हैं तो हमारा ई एम आई होगा सोलह हजार तीन सौ तिरपन रुपए पर मंथ और यहाँ पर इंटरेस्ट हमें चार हजार छह सौ छियासी रुपए देना होगा। इसके अलावा यहाँ पर प्रोसेसिंग फी पंद्रह हजार नौ सौ पंचानवे रुपए पे करना होगा। तो जो यहाँ पर प्रोसेसिंग फी है यह पहले ही काट करके आपके बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर किया जाता है। यदि हम यहाँ पर दो लाख पचास हजार रुपये लोन लेते हैं तो छत्तीस महीने का ई एम आई होगा दस हजार तीन सौ इकतालीस रुपये पर मंथ और तीस महीने के लिए ग्यारह हजार छह सौ इक्यासी रुपये पर मंथ। साथ ही यहाँ पर हमें प्रोसेसिंग फीस ग्यारह हजार चार सौ पच्चीस रुपये देना होगा। तो आपको यहाँ पर जितना भी लोन चाहिए आप यहाँ पर अपनी मर्जी से लोन अमाउंट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। चलिए हमें यहाँ पर दस हजार रुपये लोन चाहिए तो हमने यहाँ पर दस हजार रुपये सेलेक्ट कर लिया है। यदि हम यहाँ पर दस हजार रुपये लोन लेते हैं तो बारह महीने का ई एम आई होगा नौ सौ पचासी रुपये पर मंथ और यहाँ पर इंटरेस्ट हमें एक सौ इक्यावन रुपये देना होगा। साथ ही यहाँ पर हमें प्रोसेसिंग फी सात सौ आठ रुपये पे करना होगा। तो जो यहाँ पर प्रोसेसिंग फी दिया गया है यह काट करके आपके बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर कंफर्म एंड प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बताया गया कि आपको चार स्टेप कंप्लीट करना होगा, उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सबसे पहला तो आपको यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन फिलअप करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर केवाईसी वेरीफाई करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर ईएमआई ऑटो डेबिट सेटअप करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर लोन एग्रीमेंट साइन करना होगा। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर लेट्स गो पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर देखिए बेसिक डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया। यहाँ पर है मैरिटल स्टेटस, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आप यहाँ पर मैरिड को सेलेक्ट कर लेंगे, लेकिन यदि आपकी शादी नहीं हुई है तो आप यहाँ पर सिंगल को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है फादर्स नेम, तो जो भी आपके पिताजी का नाम है आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मदर्स नेम, तो आप इस बॉक्स में अपने माँ का नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है वेयर do you live, यदि आपका अपना मकान है तो आप यहाँ पर ऑन हाउस सेलेक्ट कर लेंगे, लेकिन यदि आप रेंट पर रहते हैं तो आप यहाँ पर रेंटेड हाउस सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पर्पस ऑफ लोन, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे आपको लोन क्यों चाहिए। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ, आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम यहाँ पर मेडिकल एक्सपेंस सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर है लैंग्वेज प्रीफरेंस कॉलिंग, तो जो भी लैंग्वेज में आप किसी से बात करते हैं आप यहाँ पर वह लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए कंपनी का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर एक कंपनी नेम, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी कंपनी में आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह कंपनी का नाम सर्च कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर इंडस्ट्री टाइप, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जो भी आपने कंपनी नेम सेलेक्ट किया है उसके अनुसार से यहाँ पर इंडस्ट्री टाइप सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आप कंपनी में काम करते हैं वह किस तरह का कंपनी है। इसके बाद यहाँ पर एक कंपनी एड्रेस, तो जो भी कंपनी में आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह कंपनी का एड्रेस फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन कोड, तो जो भी कंपनी में आप काम करते हैं आप उस एरिया का पिन कोड यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर दो तरह से केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका डिजी लॉकर, इसके बाद यहाँ पर है पेपरलेस केवाईसी। तो जो भी तरीका से आप यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। हम आपको यहाँ पर सलाह देंगे कि आप डिजी लॉकर के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करिए, तो आप यहाँ पर डिजी लॉकर केवाईसी पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आधार नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना आधार नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप कर लेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर का लॉगिन पिन फिलअप करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपके डिजी लॉकर का लॉगिन पिन है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यदि आपका डिजी लॉकर में अकाउंट नहीं है या फिर आप डिजी लॉकर का लॉगिन पिन भूल गए हैं तो आप यहाँ पर फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर अपना date of birth fill up कर लेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर का लॉगिन पिन सेट करने के लिए आ गया है, तो जो भी आप डिजी लॉकर का लॉगिन पिन रखना चाहते हैं आप यहाँ पर छह अक्षर का लॉगिन पिन टाइप कर लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आधार कार्ड के सामने वाले बॉक्स में टिक लगा हुआ है। चलिए इसके बाद आप अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर की तरफ से वेरीफाई किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए केवाईसी कंप्लीट हो चुका है।
अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा केवाईसी वेरीफाई हो चुका है और जो भी आपके आधार कार्ड में डिटेल दिया गया है यहाँ पर वह डिटेल शो करता है। जैसे कि यहाँ पर आपका फोटो, साथ ही यहाँ पर आपका नाम, gender, date of birth, address. चलिए इसके बाद आप कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको यहाँ पर अपना सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा है टेक सेल्फी, आप इस कैमरा के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए बताया गया कि किस तरह से आप लोग यहाँ पर अपना सेल्फी फोटो लेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा है टेक सेल्फी, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर लेंगे, अलाउ कर लेंगे। अब आपके मोबाइल का कैमरा चालू हो जाएगा और यहाँ पर देखिए सर्कल बना हुआ है, तो आपको इस सर्कल में अपना सेल्फी फोटो लेना है। यहाँ पर सेल्फी फोटो लेने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सेल्फी फोटो लेने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। चलिए इसके बाद आप डन पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेल्फी फोटो अपलोड हो रहा है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। चलिए इसके बाद आप सबमिट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया वेरीफाई your bank account, तो आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना होगा। आप यहाँ पर दो तरह से बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है वेरीफाई विथ यूपीआई, तो आप यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से अपना बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए आपको अपने अकाउंट से एक रुपये सेंड करना होगा। इसके बाद यहाँ पर दूसरा तरीका है इंटर बैंक डिटेल्स मैनुअली, तो आप यहाँ पर अपना account number, I F S C code fill up करके भी बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से बैंक अकाउंट को वेरीफाई करेंगे, तो हम यहाँ पर वेरीफाई विथ यूपीआई पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई सेलेक्ट करने के लिए आ गया है, तो जो भी आप यूपीआई ऐप का इस्तेमाल करते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हम फोन पे के माध्यम से बैंक अकाउंट को वेरीफाई करेंगे तो हम यहाँ पर फोन पे पर क्लिक कर लेते हैं। अब जो भी बैंक अकाउंट में आप लोन लेना चाहते हैं आप यहाँ पर वह अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में लोन अमाउंट लेना चाहते हैं तो हम यहाँ पर State Bank of India select कर लेते हैं। इसके बाद पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना यूपीआई पिन फिलअप करेंगे और यहाँ पर एक रुपये आपको पेमेंट करना होगा। यहाँ पर यूपीआई पिन फिलअप करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अब बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हमारा बैंक अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए आ गया बैंक अकाउंट वेरीफाइड सक्सेसफुली, हमारा यहाँ पर बैंक अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। और यहाँ पर देखिए बताया गया कि आपने यहाँ पर जो एक रुपए ट्रांसफर किया है वह आपके बैंक अकाउंट में चौबीस घंटे के अंदर वापस आ जाएगा। चलिए इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए रेटिंग के लिए आ गया, तो आप यहाँ से रेटिंग दे सकते हैं। चलिए फिलहाल हम इसको रेटिंग नहीं देंगे, हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। आप ऐप को क्लोज करके फिर से ओपन करेंगे तो आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए लिखा इनेबल ऑटो डेबिट, तो आपको यहाँ पर ऑटो डेबिट सेटअप करना होगा। आप यहाँ पर इनेबल now पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईएमआई ऑटो डेबिट सेटअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर ऑटो डेबिट मतलब जितना भी आपका ईएमआई है वह ईएमआई आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक हर एक महीने कटता रहेगा, आपको अलग से ईएमआई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया कि यह हंड्रेड परसेंट सेफ और सिक्योर है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर ईएमआई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ईएमआई डिटेल के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर शो करता है, जो अकाउंट में आपका लोन अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लोन अमाउंट शो करता है, तो यहाँ पर देखिए हम दस हजार रुपये लोन अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर ईएमआई शो करता है, साथ ही यहाँ पर ईएमआई डेट, तो हमारे बैंक अकाउंट से हर एक महीने पाँच तारीख को ईएमआई ऑटोमेटिक पे हो जाएगा, हमें अलग से ईएमआई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर देखिए ऑटो डेबिट सेटअप करने का दो ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर नेट बैंकिंग, तो आप नेट बैंकिंग में लॉगिन करके ऑटो डेबिट सेटअप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दूसरा तरीका है एटीएम ऑब्लिक डेबिट कार्ड, तो आप एटीएम ऑब्लिक डेबिट कार्ड पर क्लिक करके एटीएम कार्ड के माध्यम से भी ऑटो डेबिट सेटअप कर सकते हैं। आप यहाँ पर नेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आ गया क्रिएट मैंडेट। चलिए इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। चलिए हम यहाँ पर एटीएम कार्ड के माध्यम से ऑटो डेबिट सेटअप करेंगे, तो हम यहाँ पर एटीएम ऑब्लिक डेबिट कार्ड पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए आ गया क्रिएट मैंडेट और यहाँ पर आपको डिटेल्स शो करता है। यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट नंबर, नाम, आईएफएससी कोड। चलिए इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही रिफ्रेश करना है। अब जो भी बैंक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका एटीएम कार्ड शो करेगा, तो आप यहाँ से अपना एटीएम कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। हमारे पास दो एटीएम कार्ड है, तो यहाँ पर दोनों एटीएम कार्ड का डिटेल दिया गया है। हम यहाँ पर एटीएम कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए इसके बाद कन्फर्म पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एटीएम कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर है कार्ड होल्डर नेम, तो जो भी एटीएम कार्ड पर नाम लिखा हुआ है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट, तो जो भी एटीएम कार्ड पर एक्सपायरी मंथ और ईयर लिखा हुआ है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन, तो आप यहाँ पर एटीएम कार्ड का पिन फिलअप कर लेंगे। जो एटीएम पिन के माध्यम से आप लोग किसी भी एटीएम मशीन में जाकर के एटीएम कार्ड के द्वारा पैसा निकालते हैं, वह पिन आपको यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है आप इसको यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर एटीएम कार्ड का डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया सक्सेस। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है। अब यहाँ पर देखिए आ गया पेमेंट डिटेल। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे और एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमारा ई मैंडेट सेटअप हो चुका है और यहाँ पर देखिए आ गया सक्सेस। आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है, आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए टाइम चल रहा है, तो आपको इस टाइम तक वेट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया एप्लीकेशन सबमिटेड, तो आपको यहाँ पर कुछ देर तक वेट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप लोग money view app को दोबारा से ओपन करेंगे, तो यहाँ पर देखिए आ गया रिव्यू एग्रीमेंट, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर देखिए लोन एग्रीमेंट के बारे में दिया हुआ है। तो यहाँ पर दस हजार रुपये लोन लेने पर हमारे बैंक अकाउंट में नौ हजार दो सौ बिरानवे रुपये लोन अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा। सो मोर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए ई एम आई के बारे में दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर लोन एग्रीमेंट दिया हुआ है, तो आप यहाँ से लोन एग्रीमेंट देख सकते हैं। चलिए इसके बाद आप साइन एग्रीमेंट पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। चलिए इसके बाद आप डन पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए गया एप्लीकेशन सबमिटेड और यहाँ पर बताया गया कि आपके बैंक अकाउंट में 24 घंटे के अंदर लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो आपको यहाँ पर कुछ देर तक वेट कर लेना है। दोस्तों कुछ देर के बाद आप लोग money view app को ओपन करेंगे तो आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने दस हजार रुपये लोन अप्लाई किया है, तो यहाँ पर लोन अमाउंट साथ यहाँ पर ईएमआई का डेट दिया गया है। आप यहाँ पर लोन पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर देख सकते हैं लोन डिटेल दिया गया है। आप व्यू ईएमआई डिटेल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ईएमआई का डिटेल भी दिया गया है। चलिए अब आपको हम यहाँ पर प्रूफ के साथ दिखा देते हैं कि हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर किया गया है या फिर नहीं किया गया है। तो हमने यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बैंक अकाउंट में लोन लिया है, तो हम यहाँ पर योनो एसबीआई में लॉग इन कर लेते हैं। इसके बाद अकाउंट्स पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बैंक अकाउंट में नौ हजार दो सौ बिरानवे रुपये लोन अमाउंट ट्रांसफर किया गया है।
तो इस तरह से आप लोग money view app के माध्यम से घर बैठे लोन ले सकते हैं। आपको लोन मिलना आपके क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। यदि आपने पहले किसी भी ऐप से या फिर किसी भी बैंक से लोन लिया है और आपने कोई भी ईएमआई मिस कर दिया है तो फिर आपको लोन मिलने में दिक्कत हो सकती है। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए। साथ ही आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यहाँ पर कितना लोन ऑफर किया गया है।